आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि Lactogen फार्मूला हमें कैसे प्रिपेयर करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये Lactogen का पैक है, मैं स्टेज थ्री यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मेरा बच्चा एक साल से ऊपर का है। आप अपने बच्चे के एज के अकॉर्डिंग सही स्टेज का फार्मूला ले लीजिएगा। क्योंकि ये पैक में आया था तो इसे मैंने एक एयर टाइट जार में अच्छे से पैक कर लिया है। इसके साथ ही हमें चाहिए एक स्टरलाइज प्लास्टिक की बॉटल, जिसे हमें या तो किसी स्टरलाइज़र में अच्छे से स्टरलाइज कर लेना है, अदरवाइज पाँच मिनट गर्म पानी में उबाल के इसे साफ कर लेना है। साथ में हमें चाहिए पानी, जिसे हमें अच्छे से उबाल लेना है और फिर इसे रूम टेम्परेचर पे आने देना है। चलिए अब फॉर्मूला बनाते हैं। तो दोस्तों, फॉर्मूला बनाने के लिए आपको एक रेशियो का ध्यान रखना है कि हर तीस एम एल पानी में आपको एक स्पून फॉर्मूला डालना है। तो जैसे कि अगर आपको नब्बे एम एल मिल्क बनाना है तो नब्बे एम एल पानी में आप तीन स्पून फॉर्मूला डालेंगे। मैं अभी यहाँ पे तीस एम एल फार्मूला प्रिपेयर करने जा रही हूँ। तो जैसा आप देख पा रहे हैं, यहाँ मुझे मार्किंग स्केल दी गई है। अब हम तीस एम एल पानी लेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ हमने तीस एम एल पानी लिया है। अब इसमें हमें एक स्पून फार्मूला डालना है। तो दोस्तों, हमें एग्जैक्टली एक स्पून फार्मूला लेना है और इसे हम बॉटल में डाल देंगे। अब हम अपनी बॉटल बंद करेंगे और इसे साइडवेज अच्छे से शेक करेंगे। तो दोस्तों, ये हमारा फार्मूला प्रिपेयर हो गया है। अब हम इसे अपने बच्चों को दे सकते हैं। बस आप मेजरमेंट का ध्यान रखिएगा कि आपको तीस एम एल के मल्टीपल में पानी लेना है और उसी के अकॉर्डिंग उतने स्पून फार्मूला डालना है। एक बात और जो आपको ध्यान रखनी है वो ये कि आपको जब बच्चे को एक बार में फीड कराना है, अगर उसके बाद फार्मूला बचता है तो आप उसे एक घंटे के अंदर उसे बच्चे को कंज्यूम करा दीजिए, अदरवाइज आप उसे डिस्कार्ड कर दीजिए, क्योंकि आपको एक घंटे से ज़्यादा फार्मूला रूम टेम्परेचर पे स्टोर नहीं करना है। अगर आप एक ऐसा वीडियो चाहते हैं जिसमें मैं आपको बताऊं कि formula milk को कैसे स्टोर करना है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए।
इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thank you so much for watching. Subscribe to my channel for more parenting and child care videos. Bye bye.